Hello everyone and welcome to Testbook super coaching. स्वागत है आप सभी का इस छोटे सेशन के अंदर और इसमें बात करने वाले हैं हम UGC NET history updated syllabus की। पूरा का पूरा सिलेबस का डिस्कशन करेंगे इस सेशन में, क्योंकि नोटिफिकेशन आपका ऑलरेडी रिलीज कर दिया गया है। और इस पूरे सेशन के अंदर सिलेबस को देखेंगे क्या क्या है सिलेबस के अंदर, आपके ancient medieval India, historiography क्या क्या है। आपको सिलेबस पढ़ना जरूरी होता है जब भी आप एग्जामिनेशन को अप्रोच करते हो, चाहे कोई भी एग्जामिनेशन हो। तो यहीं पे ही आपका UGC NET history का पूरा का पूरा सिलेबस हम देखते हैं। सो, आपको सबसे पहले क्या करना है, आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना है, ashwani sir Testbook, इसको ज्वाइन कर लीजिए। सारी इन्फॉर्मेशन आपको history related PDF session, YouTube session सारे यहाँ पे मिलता है। ओके, सो लेट्स स्टार्ट। सबसे पहली चीज जो है आपका यूनिट वन। यूनिट वन के अंदर क्या दिया हुआ है, आपका सोर्सेज दिया हुआ है यूनिट वन के अंदर। तो बात करते हैं सबसे पहले यूनिट वन की। तो सबसे पहले टॉपिक क्या दिया हुआ है, सोर्सेज दिया हुआ है, जिसके अंदर आपके archaeological sources, for foreign account, सारी की सारी चीजें यहाँ पे मेंशन की हुई है। ओके, आर्कियोलॉजिकल सोर्स के बारे में डिटेल की डिटेल दी हुई है, इंडिजीनियस लिटरेचर के बारे में डिटेल दी हुई है, फॉरेन अकाउंट्स के बारे में यहाँ पे डिटेल दी हुई है, जो आपके सोर्सेज होता है बेसिक सोर्सेज। ओके, तो स्रोत संबंधी सारी वार्ता यहाँ पे की गई है। एंड सेकंड जो टॉपिक आपके सिलेबस के अंदर मेंशन है वो है आपका stone ages, pastoralism and food production. Okay, पशुचारण और खाद्य उत्पादन आपका सेकंड टॉपिक है, और इसके अंदर आपका आता है पेलियोलिथिक, मेसोलिथिक, नियोलिथिक, उसके बारे में यहाँ पे दिया हुआ है। देन आपका थर्ड टॉपिक क्या है, Indus Harappan civilization. Indus Harappan civilization origin इसका, इसके सोसाइटी के बारे में ट्रेस करना है आपको, रिलीजन, पॉलिटी, डिक्लाइन, साइट्स वगैरह सारा यहाँ पे हो गया। फर्स्ट अर्बनाइजेशन इसको बोला जाता है। तो ये सारा आपका हो गया सिंधु और हड़प्पा की सभ्यता। देन हम इसके बाद मूव ऑन करते हैं फोर्थ टॉपिक की तरफ, जो इसके बाद आता है आपका Vedic and later Vedic period. So इसमें आपका किस चीज पे क्वेश्चन आ, आ सकता है, आपका आर्यन डिबेट्स हो गया, आपका political and social economic institutions हो गया, state structure and theories of the state, emergence of the varna and social stratification, religious and philosophical ideas, introduction of iron technology, megaliths of South India. तो आपका जो फोर्थ टॉपिक है उसके अंदर आता है वैदिक तथा उत्तरकालीन वैदिक युद्ध, और इसके अंदर डिबेट होगा आर्यंस के ऊपर। बाकी सारी थ्योरी नॉर्मल ही है, जैसे थ्योरीज ऑफ स्टेट आ जाता है, इमरजेंस ऑफ वर्ण आ जाता है, वर्ण व्यवस्था किस तरीके से स्थापित हुई थी इसी टाइम पीरियड पे, धार्मिक धार्मिक और दार्शनिक विचार कौन से चल रहे थे, और मेगालिथ्स हो गया आपका दक्षिण भारत के, ओके, महापाषाण दक्षिण भारत में। तो इन सब चीजों का टॉपिक ये आ जाता है आपका फोर्थ टॉपिक के अंदर। फिफ्थ टॉपिक है आपका expansion of the state state system, राज्य शासन व्यवस्था का विस्तार किस किस तरीके से हुआ, महाजनपद हो गए, ओके, महाजनपद यहीं पे आ जाता है आपका, किस तरीके से उनका उदय होता है, monarchical and republican institutions, okay, आपके गणतंत्र और राजतंत्रीय राज्य हो गया, इकोनॉमिक एंड सोशल डेवलपमेंट, आर्थिक और सामाजिक परंपरा, आर्थिक आर्थिक और सामाजिक विकास किस तरीके से हुआ छठी शताब्दी के दौरान, सेकंड अर्बनाइजेशन कैसे हुआ था, emergence of heterodox sects, Jainism, Buddhism and Ajivikas, ये आपका आ जाता है फिफ्थ टॉपिक के अंदर।
फिर हम चलते हैं यूनिट टू की तरफ। तो अभी हम ancient इंडिया के अंदर ही, ancient इंडिया में आपका यूनिट टू की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि मगध का उदय किस तरीके से हुआ था, rise of Magadh, Greek invasion, Sikandar Sikandar का इन्वेजन कैसे हुआ था, सिकंदर के अधीन यूनानी का आक्रमण कैसे हुआ था, उसके प्रभाव क्या था, उसका इन्फ्लुएंस आपको बताना है, उसके इफेक्ट्स बताने आपको, मौर्यन एक्सपेंशन, मौर्यन एम्पायर यहाँ पे बताना है, मौर्यन एम्पायर की इकोनॉमी, सोसाइटी और किस तरीके से डिक्लाइन हुआ मौर्यन एम्पायर का, वो आपका इस टॉपिक के अंदर आ जाएगा, जो कि यूनिट टू का फर्स्ट टॉपिक है। ओके, उसी के अंदर आपका मौर्यन आर्ट्स भी आता है, आर्किटेक्चर भी आता है, Ashokan edicts and language and script, तो ये सब आ जाता है आपका यूनिट टू के अंदर। फिर हम चलते हैं इसमें यूनिट टू के सेकंड टॉपिक की तरफ। तो उसमें आता है आपका डिसोल्यूशन ऑफ द एम्पायर, साम्राज्य का अंत कैसे हुआ और किस तरीके से नए नए साम्राज्य यहाँ पे आने शुरू हो गए थे। और इसी के साथ जो बार बार फॉरेन इन्वेजन हो रहे थे, इंडो ग्रीक्स हो गया, सुंगा, सातवाहनास, कुषांस, शाका क्षत्रपा, ओके। फिर संगम लिटरेचर की तरफ हम मूव ऑन कर जाते हैं, संगम साहित्य की तरफ मूव ऑन कर जाते हैं जो दक्षिण के अंदर था। संगम लिटरेचर को हम पढ़ते हैं। ट्रेड एंड कॉमर्स यहाँ पढ़ा जाता है सेकंड सेंचुरी बीसी से थर्ड सेंचुरी सी तक ट्रेड पढ़ाया जाता है रोमन रोमन एम्पायर के साथ। महायाना बुद्धिज्म के बारे में पढ़ा जाएगा, खरवाल के बारे में, जैनिज्म के बारे में, पोस्ट मॉडर्न आर्ट पढ़ी जाएगी, आर्किटेक्चर पढ़ा जाएगा, गांधारा, मथुरा एंड अमरावती स्कूल के बारे में भी यहीं पे पढ़ा जाएगा। तो ये आपका सेकंड टॉपिक, सेकंड यूनिट का सेकंड टॉपिक है। देन हम थर्ड टॉपिक की तरफ मूव ऑन करते हैं जो आपका आता है गुप्ता वाकाटका एज, ठीक है। तो इसमें हम क्या देखेंगे, किस तरीके से इनका उदय हुआ, पॉलिटिकल एंड सोसाइटी देखेंगे, राज्य शासन और व्यवस्था देखेंगे, समाज देखेंगे, लैंड ग्रांट्स देखेंगे, कृषि अर्थव्यवस्था देखेंगे, ओके। देन उसके बाद सिक्के देखेंगे गुप्तास के, उनके टाइम पर पे लैंड राइट्स क्या थी ये देखेंगे, टेम्पल आर्किटेक्चर किस तरीके से डेवलप हुआ, पुरानिक हिंदुइज्म दोबारा से कैसे इमर्ज होना शुरू हुआ था इस टाइम पर पे, संस्कृत का डेवलपमेंट कैसे होता है, लिटरेचर डेवलपमेंट क्या होता है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी के अंदर क्या डेवलपमेंट होता है, ये सब इस पार्ट के अंदर आ जाएगा। एस्ट्रोनॉमी, मैथमेटिक्स एंड मेडिसिन, तो जो भी कोई लिखा जा रहा था इस टाइम पीरियड पे चीजें क्या क्या डेवलपमेंट होता है वो आपका इस यूनिट के अंदर आ जाता है। देन हर्षा के बारे में बात करते हैं, पोस्ट गुप्ता की तरफ चले जाते हैं, Harsha and his time, Salankyas and Vishnukundins and Andhra in Andhra Desha, तो इस चीज के बारे में यहाँ पे सेकंड यूनिट के अंदर डिस्कशन किया जाएगा। थर्ड यूनिट की तरफ हम जब चलते हैं तो यहाँ पे आता है आपका रीजनल किंगडम्स, यानी कि पोस्ट गुप्तास के बारे में यहाँ पे बात की जा रही है। तो रीजनल किंगडम्स जो आएगा, क्षेत्र राज्य जो आएंगे डेक्कन के अंदर, Gangas, Kadambas, western and eastern Chalukya, Rashtrakutas, Kalyani Chalukyas, Kakatiyas, Hoysalas and Yadavs. तो ये आपका आता है यूनिट टू का फर्स्ट टॉपिक। साउथ इंडिया के अंदर कौन कौन से राज्य थे, दक्षिण के अंदर पल्लवास, चेरास, चोलास, पांड्यास, इनका यहाँ पर डिस्कशन करना है। देन उसके बाद ईस्टर्न किंगडम यानी कि पूर्व में भारत का साम्राज्य, पूर्व भारत में साम्राज्य कौन कौन से थे उनके बारे में बताना है। पालास हो गए, सेनास हो गए बंगाल के, वर्मन हो गए कामरूपा के, देन भौमिकाराज हो गए, सोमवंशीज हो गए उड़ीसा के। तो इनका डिस्कशन आपको हो गया यूनिट थर्ड के अंदर। और इसी में आपका यूनिट थर्ड के अंदर आ जाता है आपका वेस्टर्न इंडिया के अंदर कौन से साम्राज्य थे, पश्चिम भारत में कौन साम्राज्य थे। मैत्रिकीज हो गए वल्लभी के, चालुक्याज हो गए गुजरात के, देन किंगडम हो गए नॉर्थ इंडिया के अंदर देखना है हमें, गुजरात पर गुर्जर प्रतिहाराज देखने हैं, कालोचौरचेदीज देखने हैं, गढ़वालाज देखने हैं, परमाराज देखने हैं, ट्रीपार्टाइट स्ट्रगल देखना है, दैट फेमस ट्रीपार्टाइट स्ट्रगल जो early medieval India time period पे हुआ था। तो हम इस यूनिट के अंदर, यूनिट थर्ड के अंदर ही हम आखिरी वाले पार्ट में हम कहां पे जा रहे हैं, मिडीवल इंडिया के अंदर जा रहे हैं। प्रारंभिक मध्यकालीन भारत के अंदर हम चले जाते हैं, जो कि जहाँ पे अलग अलग विशेषताएं हमें देखने को मिलती है। लैंड ग्रांट्स यहाँ पे बहुत तेजी से मिलनी शुरू हो गई थी, तो वही सब यहाँ पे हमें देखना है। प्रशासन देखना है, राजनीतिक ढांचा भी यहाँ पे देखना है, लेजिटिमाइजेशन ऑफ किंगशिप, राजतंत्र की वैधीकरण, ये सब यहाँ पे देखना है। किस तरीके से एग्रीकल्चर के ऊपर प्रभाव पड़ा था, एग्रेरियन इकोनॉमी। एक्चुअली ये सारी की सारी चीजें हैं जो फ्यूडलिज्म जो है, सामंतवाद होता है, वही डिफाइन करता है। तो ये टॉपिक यहाँ से जो आपका पार्ट है वो बिल्कुल चेंज हो जा रहा है। ओके, सो वाटर रिसोर्सेज अगर था, पर्शियन व्हील, लैंड ग्रांट्स इस टाइम पीरियड पे होनी शुरू हो गई थी, कॉइन एंड करेंसी सिस्टम, ये आपका इस पार्ट के अंदर आ जाएगा। और इसी पार्ट में हम देखते हैं ट्रेड एंड अर्बनाइजेशन, ये आपका बिल्कुल सेपरेट टॉपिक है, भले ही वो एक यूनिट के अंदर आ रहा हो, लेकिन ये कंप्लीटली डिफरेंट होता है। व्यापार, शहरीकरण किस तरीके से इस टाइम पीरियड पे हो रहा था, ग्रोथ हो रही थी, डिक्लाइन हो रहा था। फिर यहीं पे आपका भक्ति मूवमेंट भी शुरू हो जाता है, अलवर्स नयनार्स यहाँ पे आ जाते हैं, ठीक है। बड़े बड़े जो भक्ति सेंट्स हैं, शंकर, महादेव, रामानुजा, रामानुचार्य, उनके बारे में डिस्कशन करना, डिटेल में पढ़ना, ओके, टेम्पल्स के बारे में पढ़ना, पेटर्नेज एंड रीजनल रैमिफिकेशन, किस तरीके से संरक्षण और क्षेत्रीय बहुशाखन इस टाइम पीरियड पे हो रहा था, ये आपका इस यूनिट के अंदर आता है। देन हम इसी यूनिट के अंदर भी सोसाइटी पढ़ते हैं, क्योंकि अर्ली मिडिवल इंडिया के अंदर समाज भी काफी बदल रहा था, वर्ण व्यवस्था बदल रही थी, कास्ट सिस्टम बदल रहा था, अनटचेबिलिटी की नई डेफिनेशन यहाँ पे दी जा रही थी, नए नए नई नई चीजें इस टाइम पीरियड पे हो रही थी। अर्ली मिडिवल इंडिया के अंदर अनटचेबिलिटी काफी तेज हो गया था, ओके, कास्ट सिस्टम काफी रिजिड हो गया था, वुमेन की पोजीशन कैसी थी, फिर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन, शिक्षा और शैक्षिक संस्थाएं किस तरीके से थी इस टाइम पीरियड पे, ओके, रीजनल लैंग्वेजेस जो आपकी क्षेत्रीय भाषा है किस तरीके से उनका विकास हो रहा था इस टाइम पीरियड पे, ये इस टॉपिक के अंदर आता है। देन हम देखते हैं कि स्टेट फॉर्मेशन जो हुआ था उसके ऊपर जो डिबेट है, क्या मतलब होता है फ्यूडल सोसाइटी का, सेगमेंटल सोसाइटी का क्या मतलब होता है, इंटीग्रेटिव मॉडल क्या होता है। तो यहां पे हम देखेंगे डिबेट जो अलग अलग हिस्टोरियंस अलग अलग ओपिनियन ओपिनियन देते हैं, वो इस टॉपिक में आपको पढ़ा जाता है। देन हम मूव ऑन करते हैं यूनिट फोर्थ की तरफ। तो यूनिट फोर्थ है, इसका मतलब है कि आप मिडिवल इंडिया में जा चुके हो, अर्ली मिडिवल इंडिया छोड़ के आप मिडिवल में आप पहुंच चुके हो। सो जैसे आप मिडिवल में मूव ऑन करते हो, सबसे पहले टॉपिक आपको क्या पढ़ना है, आपको सोर्सेज पढ़ने हैं। तो मध्यकालीन भारत इतिहास के स्रोत पढ़ने हैं, वही आपके सोर्सेज जो होते हैं, लिटरेरी सोर्सेज मोस्टली इस टाइम पीरियड पढ़े जाते हैं, फॉरेन ट्रैवलर्स के अकाउंट्स इस टाइम पीरियड पढ़े जाते हैं, तो वो आपको पढ़ने हैं, चाहे वो मुगल्स के हो, चाहे वो दिल्ली सल्तनत के हो, चाहे वो विजयनगर एम्पायर के हो, किसी के भी आपको इस, इस, इस यूनिट के अंदर पढ़ना है। देन किस तरीके से राजनीतिक घटनाएं हुई, पॉलिटिकल डेवलपमेंट हुआ, दिल्ली सल्तनत कैसे स्थापित हुआ, आ, कैसे गुरीद स्थापित हुए, गुरीड्स आए, टर्क्स आए, खलजीज, पूरी की पूरी दिल्ली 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 सल्तनत जो स्टैब्लिश हुई थी, स्लेव डायनेस्टी से लेके ममलूक से लेके आपका बिल्कुल लोदीज तक यहाँ पे पढ़ना है। किस तरीके से दिल्ली सल्तनत का पतन होता है वो आपका इस टॉपिक के अंदर आ जाएगा। देन हम आगे मूव ऑन करते हैं यूनिट फोर्थ के अंदर ही, जैसे दिल्ली सल्तनत का पतन हुआ उसके बाद मुगल साम्राज्य की नींव रखी गई थी, यानी कि लोदीज का डिक्लाइन हुआ उसके बाद मुगल साम्राज्य आ गया। तो मुगल साम्राज्य में सारे बड़े बड़े एम्परर के बारे में पढ़ना है, बाबर, हुमायूं, अकबर, ओके। फिर उसके बाद हमें सूरीज के बारे में पढ़ना है, यहाँ पे हुमायूं को बाहर निकाल दिया गया था, सूरीज एम्पायर स्थापित हुआ था, शेरशाह आ गया था, उनके बारे में पढ़ना है, किस तरीके से एम्पायर कंसोलिडेट किया गया अकबर से औरंगजेब तक वो पढ़ना है, और किस तरीके से मुगल एम्पायर का पतन हुआ ये भी यहीं पे पढ़ना है।
ठीक है। सेपरेट टॉपिक इसके अंदर दिया गया है लेटर मुगल्स। लेटर मुगल्स यानी कि जो बाद के जो मुगल्स है औरंगजेब के बाद आते हैं, उनके बारे में हमें डिस्कशन करना है और किस तरीके से मुगल एम्पायर पूरा टूट गया था, विघटन हुआ उसका, ये पढ़ना है। इसी के साथ हमें विजयनगर भी पढ़ना है। दिल्ली सल्तनत और मुगल एम्पायर के बीच में विजयनगर और बहमनी साम्राज्य भी आए थे, तो उनके बारे में भी हमें यहाँ पे पढ़ना है। ओके, विजयनगर बहमनी किस तरीके से उनका उदय होता है, किस तरीके से बहमनी सल्तनत टूट गया था, डेक्कन सल्तनत जो बनी थी वो मुगल्स के रेस्पेक्ट में पढ़ना है। बीजापुर, गोलकुंडा, बिदार, बेरार, अहमदनगर, तो ये यहाँ पे आ जाएगा आपका। किस तरीके से इनका उदय होता है, किस तरीके से विस्तार किया, किस तरीके से डिसइंटीग्रेशन हुआ, राइज, एक्सपेंशन एंड डिसइंटीग्रेशन। उसके साथ ईस्टर्न गंगा, सूर्यवंशी, गजपताज भी आपको पढ़ने हैं। ओके, तो जब आप दिल्ली सल्तनत पढ़ लेते हो, विजयनगर पढ़ लेते हो, बहमनी पढ़ लेते हो, मुगल्स पढ़ लेते हो, उसके बाद आपको बचा क्या, मराठास बचे। तो मराठास का यहाँ पे पढ़ना है, शिवाजी के बारे में पढ़ना है, मुगल मराठा रिलेशनशिप कैसे थे, कैसे मराठा कॉन्फेडरेसी बनी पेशवाज के अंदर, किस तरीके से उनका डिक्लाइन हुआ मराठास का, पेशवाज का किस तरीके से डिक्लाइन हुआ, इसके बारे में यहाँ पे पढ़ना है। देन हम पहुंच जाते हैं यूनिट फिफ्थ के अंदर। तो यूनिट फिफ्थ में कुछ नहीं है ऐसा अलग से, यहाँ पे वही है जो आप पहले पढ़ चुके हो, यूनिट फोर के अंदर जो पढ़ा है उसी को यहाँ पे एक्सपैंड कर दिया है, यानी कि जो प्रशासन है और अर्थव्यवस्था है, एडमिनिस्ट्रेशन एंड इकोनॉमी दिल्ली सल्तनत की, मुगल्स की, सारा यहाँ पे पढ़ना है आपको। फिर शेर शाह का एडमिनिस्ट्रेशन एंड इकोनॉमी यहाँ पे पढ़ना है, मुगल्स का एडमिनिस्ट्रेशन इकोनॉमी, मनसबदारी सिस्टम, जागीरदारी सिस्टम यहाँ पे पढ़ना है। ओके, सो मतलब जो आपने यूनिट फोर्थ के अंदर पॉलिटिकल पॉलिटिकल डेवलपमेंट पढ़ा, यूनिट फिफ्थ के अंदर आपको क्या करना है, उनका एडमिनिस्ट्रेशन, इकोनॉमी, सोसाइटी, पॉलिटी, ये सब पढ़ना है। ओके, एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम डेक्कन के अंदर कैसा था, विजयनगर का हो गया, बहमनी का हो गया, मराठा का हो गया, अष्टप्रधाना, तो ये सब सारी चीजें आपकी कहाँ आ जाती है, ये आ जाती है आपकी यूनिट फिफ्थ के अंदर। ओके, यूनिट फिफ्थ के अंदर कुछ अलग से टॉपिक भी दिए हुए हैं, जैसे कि फ्रंटियर पॉलिसीज कैसी थी दिल्ली सल्तनत की मुगल्स की, मंगोल का इन्वेजन या मुगल्स बाहर की तरफ जा रहे थे, वो सब चीजें आपका इस टॉपिक के अंदर आएगा। इंटर स्टेट रिलेशनशिप कैसी थी, मतलब कि दिल्ली सल्तनत से हम मुगल्स की तरफ जाते हैं तो वो इंटर स्टेट रिलेशनशिप की तरफ आ गया, तो कैसी थी सल्तनत के टाइम पीरियड में मुगल्स की तरफ। एग्रीकल्चर प्रोडक्शन, कृषि का उत्पादन कैसा हो रहा था इस टाइम पीरियड पे, सिंचाई व्यवस्था कैसी थी, विलेज इकोनॉमी कैसी थी, किसान वर्ग कैसा था, अनुदान और कृषि ग्रहण, कृषि ऋण, ये सब क्या होता है, इस सब चीजों के बारे में यहाँ पे डिस्कस करना है। अर्बनाइजेशन, डेमोग्राफिक स्ट्रक्चर, शहरीकरण और जनांकीय ढांचा यहाँ पे हमें पढ़ना है। फिर उसके बाद आता है आपका नेक्स्ट टॉपिक, वो है इंडस्ट्रीज, उद्योग, कॉटन टेक्सटाइल हो गया, हैंडीक्राफ्ट हो गया, एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री हो गया, फैक्ट्रीज एंड टेक्नोलॉजी। तो ये आ जाता है आपका इस टॉपिक के अंदर, सूती कपड़ा, हस्तशिल्प, कृषि आधारित उद्योग, संगठन, कारखाना और प्रौद्योगिकी। देन नेक्स्ट टॉपिक है व्यापार एंड वाणिज्य, ट्रेड एंड कॉमर्स। सो वही दिल्ली सल्तनत का आपको ट्रेड एंड कॉमर्स देखना है, रोल ऑफ हुंडीज हो जाता है, फाइनेंशियल सिस्टम, कैसे करेंसी ऑपरेट कर रही थी, कौन कौन से कितने कितने मिंट थे, कैसे कैसे मिंट ऑपरेट करते थे, ये आपका इस टॉपिक के अंदर आता है। ओके, ये हुंडीज एंड बिल एंड एक्सचेंज वाला, ठीक है, ये वाला टॉपिक। तो यहाँ पे इंश्योरेंस सारी की सारी चीजें आपको बतानी है, ध्यान देना, इनके ऊपर डायरेक्टली क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, हुंडीज और इंश्योरेंस सिस्टम के ऊपर डायरेक्टली क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। ओके, पेजेंट रिवोल्ट कैसे हुए, फेमीन्स कैसे आए थे, अकाल वगैरह, तो ये आपका इस टॉपिक के अंदर आ जाएगा। देन यूनिट सिक्स की तरफ चलते हैं। यूनिट सिक्स पे हम मूव ऑन करते हैं तो यहाँ पे आपको देखने को मिलता है समाज और संस्कृति, सोसाइटी एंड कल्चर। सो किस तरीके की सोसाइटी थी, कैसा उसका ढांचा था। देन भक्ति मूवमेंट का कंटिन्यूएशन आगे आता है, सूफी मूवमेंट। ओके, तो भक्ति मूवमेंट और सूफी मूवमेंट इस टाइम पर भी जारी थी, तो उसके बारे में यहीं पे पढ़ना है, किस तरीके से उनका उदय होता है, कौन कौन से ऑर्डर आए हुए थे, कैसे उनकी प्रैक्टिस थी, बड़े बड़े सूफी सेंट कौन थे, इनके बारे में यहाँ पे डिस्कशन कर, डिस्कशन करना है। Same goes with Sufi Bhakti saints. So Shaivism, Vaishnavism, Shaktism यहाँ पे आता है आपका। <coughs> देन उसके बाद saints of medieval period, so north and south India, ये भी वही भक्ति मूवमेंट से जुड़ा हुआ है। वुमेन सेंट्स के बारे में अलग से दिया हुआ है, तो उनके बारे में आपको अलग से पढ़ना है। फिर देन आता है आपका सिख मूवमेंट, किस तरीके से गुरु नानक देव आए हैं, उनकी टीचिंग्स, उनके प्रैक्टिसेस, आदि ग्रंथ और खालिसा के अंदर खालसा यहाँ पे आ जाता है आपका इस यूनिट सिक्स के अंदर। देन उसके बाद सोशल क्लासिफिकेशन, सामाजिक वर्गीकरण आता है, रूरल क्लास कैसी थी, मेजर रिलीजन कौन से थे इस टाइम पीरियड पे, उलेमास का रोल, मर्केंटाइल प्रोफेशनल क्लास कौन सी थी, फिर राजपूत सोसाइटी, ये आपका इस टॉपिक के अंदर आ जाएगा। ग्रामीण वर्ग कैसा था, बड़े बड़े जमींदार, छोटे छोटे जमींदार, किसान, कल्टीवेटर्स, आर्टिजन्स, ओके, सो ये इस टॉपिक के अंदर आता है। देन पोजीशन ऑफ वुमेन, महिलाओं की स्थिति, जनाना सिस्टम, देवदासी सिस्टम, शिक्षा के अंदर किस तरीके से विस्तार हो रहा था, विकास हुआ उसका, तो ये इस इस टॉपिक के अंदर आ जाएगा। देन नेक्स्ट टॉपिक की तरफ हम मूव ऑन करते हैं, फाइन आर्ट्स की तरफ, ललित कला है। सो पेंटिंग, आर्किटेक्चर, म्यूजिक, ये सारा इस पार्ट के अंदर आया था। Architecture development, okay, so painting कैसे डेवलप हुई मुगल्स के टाइम पर, राजस्थान के टाइम पर, पहाड़ी, गढ़वाल, म्यूजिक का क्या डेवलपमेंट हुआ, सो ये वाला इस टॉपिक के अंदर हो गया। आर्ट एंड आर्किटेक्चर, चाहे वो दिल्ली सल्तनत का हो चाहे मुगल्स का हो, वो इस टॉपिक के अंदर आएगा। रीजनल स्टाइल्स भी आएंगे। देन इंडो अरबिक आर्किटेक्चर भी इसी टाइम पीरियड पर आएगा, जो कि जो कि मुगल गार्डन से एसोसिएटेड है, Maratha forts, shrine and temples. So ये आ जाता है आपका next topic. Then eighth topic की तरफ हम मूव ऑन करते हैं। यहां से हम एंटर कर रहे हैं मॉडर्न इंडिया के अंदर। सो, जैसे आप मॉडर्न इंडिया के अंदर एंटर करते हो, सबसे पहले टॉपिक आपका क्या आता है, सोर्सेज। मॉडर्न इंडिया के सोर्सेज, न्यूज़पेपर के अंदर क्या लिखा गया था, गवर्नमेंट रिकॉर्ड्स क्या है, और भी सारी चीजें, लिटरेचर, पेंटिंग, मॉन्यूमेंट्स, कॉइन्स, ये आपका आता है सोर्सेज मॉडर्न इंडिया के अंदर। ब्रिटिश पावर का उदय कैसे हुआ, दूसरी भी यूरोपियन पावर्स जो आई थी, पोर्तुगीज, डच, फ्रेंच और इतनी सारी जो यूरोपियन पावर्स आई थी, उनमें आखिरी में बची कौन सी थी, अंग्रेज ही बचे थे। तो उनके बारे में यहाँ पे डिस्कशन करना है, किस तरीके से वो आते हैं, किस तरीके से उनका विस्तार होता है, किस तरीके से वो अपने आप को यहाँ पे स्थापित करते हैं। तो आपका थर्ड टॉपिक हो गया सेवेंथ यूनिट के अंदर। उनकी रिलेशनशिप क्या थी, जो आपकी मुख्य राज्य है, जो प्रमुख राज्य हैं अंग्रेजों के, उनके साथ कैसे रिलेशनशिप थे, बंगाल, अवध, हैदराबाद, मैसूर, कर्नाटक, पंजाब, कैसे उनको हराया गया और कैसे उन्होंने अपने आप को इन छोटे छोटे राज्य को अपने अंदर वो लेके आते हैं। अठारह सौ सत्तावन क्रांति, उसके कारण, उसका प्रकृति और उसका प्रभाव क्या पड़ा था अंग्रेजों के ऊपर खुद और हिंदुस्तान के ऊपर क्या। प्रशासन के अंदर आया था फिर आपका प्रशासन क्या होगा कि कंपनी का प्रशासन, पुलिस, जुडिशरी, ये आ जाएगा आपके, किस तरीके से वो इवॉल्व हुआ था। ईस्ट इंडिया कंपनी का पूरा ढांचा, पूरा का पूरा स्ट्रक्चर इस पार्ट के अंदर आ जाएगा। सेना, पुलिस, न्यायतंत्र, सिविल सर्विसेज, इस पार्ट के अंदर आपका आ जाएगा, ठीक है। Then paramountcy, paramountcy, civil services, judiciary, ये इसी पार्ट के अंदर आपका आ गया जो अभी हमने डिस्कस किया है। पुलिस, आर्मी, कंपनी के कंपनी के अंदर आ गया। फिर लोकल सेल्फ गवर्नमेंट, स्थानीय स्वराज सरकार, ये आ जाएगा आपका। Then उसके बाद कॉन्स्टिट्यूशनल चेंजेस कैसे हुए थे 1909 से 1935, हालांकि 1773 से आपको शुरू करना है, 1943 तक जाना है, तो पूरा का पूरा ही पढ़ना है, भले ही उन्होंने 1909 से 1935 तक मेंशन किया हो, लेकिन आपको पूरा ही पढ़ना है, क्योंकि ये जो टॉपिक दिया उन्होंने एडमिनिस्ट्रेशन वाला, प्रशासन वाला, इसके अंदर पूरा ही आता है, ठीक है। Then आगे की तरफ हम मूव ऑन करते हैं, यूनिट सेवन्थ की तरफ चलते हैं। यहाँ पे अर्थव्यवस्था कैसी थी, कॉलोनियल इकोनॉमी कैसी थी, डी इंडस्ट्रियलाइजेशन कैसे हुआ, कैसे हुआ, क्या प्रभाव पड़ा हिंदुस्तान के ऊपर अंग्रेजों की आर्थिक व्यवस्था से, तो ये आपका आ जाएगा यूनिट एट्थ के अंदर। किस तरीके से विस्तार हुआ, किस तरीके से वाणिज्यकरण हुआ अंग्रेजों के आने के बाद, लैंड राइट्स, परमानेंट सेटलमेंट वगैरह यहाँ पे आ जाएगा, और decline of industries, de urbanisation, de industrialisation इस टॉपिक के अंदर जाएगा। तो पूरे का पूरा यूनिट एट जो है वो किसके अराउंड रिवॉल्व कर रहा है, इकोनॉमी के अराउंड रिवॉल्व कर रहा है कि अर्थव्यवस्था कैसी थी, इकोनॉमी के बारे में बताइए, किस तरीके से डी इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ, वर्ल्ड वॉर एंड इकोनॉमी, क्या प्रभाव पड़ा था वर्ल्ड वॉर का इकोनॉमी के ऊपर, एक जो ड्रेन ऑफ वेल्थ की थ्योरी थी, वो सारा का सारा आपका यूनिट एट के अंदर आ जाएगा। पूरी की पूरी आपकी इकोनॉमी से रिलेटेड है, डी इंडस्ट्रियलाइजेशन से रिलेटेड है, ठीक है। इंडस्ट्रियल पॉलिसी ब्रिटिश की क्या थी, factory act one, factory act two, okay, so ये आ जाएगा। नेचर ऑफ फैक्ट्री के लेजिस्लेशन कौन से थे, ट्रेड यूनियन मूवमेंट कौन कौन सी इस टाइम पीरियड पे आई थी, uh, मजदूर संघ आंदोलन कौन कौन से हुए थे, मॉनेटरी पॉलिसी क्या थी, बैंकिंग सिस्टम कैसा था, currency exchange, railways, road transport, communication, post and telegraph, ये इस पार्ट के अंदर आ जाता है। अर्बन सेंटर्स कौन कौन से नए आए थे, आर्किटेक्चर उनका कैसा था, अर्बन प्लानिंग कैसे थी, ये आपका थर्ड टॉपिक है यहाँ पे। ओके, सो ये अंग्रेजों से रिलेटेड ही है। Then उसके बाद अंग्रेजों का प्रभाव हिंदुस्तान के ऊपर, जैसे कि famines, epidemics and government policies, अकाल, महामारी और सरकारी नीति के बारे में बताना है। Then जनजाति और किसान आंदोलन आपका सेकंड टॉपिक हो गया इस पार्ट में। और इंडियन सोसाइटी के ऊपर क्या प्रभाव पड़ता है, ट्रांजिशन कैसे हुआ उनका, जब क्रिश्चियनिटी और नए नए आइडियाज से वो प्रभावित होना शुरू हुए, किस तरीके से उन्होंने अपना अपने आप को देखना शुरू किया और इंडियन सोशल स्ट्रक्चर के अंदर काफी चेंजेस आए थे, सोशल रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट जिसको हम बोल, बोलते हैं। ओके, सो इंडियन सोसाइटी के अंदर ट्रांजिशन होना शुरू हो गया था, एजुकेशनल प्रैक्टिसेस के अंदर क्या चेंजेस आए थे, अंग्रेजों की एजुकेशन नीति क्या थी, उससे क्या प्रभाव पड़ा हिंदुस्तान के ऊपर, तो ये आ जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे एजुकेशन आ गया और एजुकेशन के साथ ही इंडियन रेनेसां भी दिया हुआ है, भारतीय पुनर्जागरण भी दिया हुआ है। तो एजुकेशन से कैसे इंडिया के ऊपर इंपैक्ट पड़ता है, उनकी कैसे कैसे एजुकेशन की पॉलिसी शुरू होती है, मकाउले से लेके पूरा का पूरा लेकर आना है, वुड्स डिस्पैच, हंटर, सब कुछ यहाँ पे पढ़ना है। Okay, government policies, levels and contents, English language, development of science and technology, अंग्रेजी भाषा का विकास, विज्ञान, प्रौद्योगिकी, लोक स्वास्थ्य एवं औषधि, आधुनिकतावाद की ओर जा रहे हैं हम। और फिर उसके बाद इंपैक्ट इंडिया के ऊपर, social religious movement, caste associations आ गया यहाँ पे, कास्ट मोबिलिटी आ गया, आ, किस तरीके से इतनी सारी एसोसिएशन आनी शुरू हो गई थी और उन्होंने डिमांड करना शुरू किया था कि हमें ऊपर की तरफ जाना है, हमें नीचे नहीं रहना।
ओके, then women's question, स्त्रियों से संबंधित प्रश्न, यानी कि नेशनलिज्म के अंदर वुमेन का क्या रोल था, वुमेन ऑर्गेनाइजेशन के बारे में हमें बात करनी है, ठीक है। अ, अंग्रेजों की जो लॉ मेकिंग पावर थी वुमेन्स की तरफ कैसी थी उनकी, किस तरीके से वुमेन्स के ऊपर क्वेश्चंस किए, सती हो गया, ये सब आ गया, ठीक है। जेंडर आइडेंटिटी, कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन, तो ये भी आपका इस टॉपिक के अंदर आता है। Printing press, journalist activity and public opinion, printing press, पत्रकारिता संबंधी गतिविधि तथा लोकमत, आ, ये आपका प्रेस रिलेटेड लॉज जो आए थे उससे रिलेटेड आ जाएगा, ठीक है। वेलेस्ली शुरू हुए थे और फिर बहुत सारे जो लॉज आए थे, आधु मॉडर्नाइजेशन ऑफ इंडियन लैंग्वेजेस, भारतीय भाषाओं को और साहित्यिक विधाओं का आधुनिकीकरण किया जाना, reorientation of painting, music and performing arts, तो ये सब आ जाएगा आपका इंडियन लैंग्वेजेस की तरफ और लिटरेरी फॉर्म्स की तरफ। देन यूनिट नाइन्थ की तरफ चलते हैं, तो पूरा राष्ट्रवादी आंदोलन से जुड़ा हुआ है। तो कैसे राष्ट्रवाद, राष्ट्रवाद की शुरुआत हुई, rise of nationalism, social and economic basis of nationalism, पूरा का पूरा राष्ट्रवाद का सामाजिक एवं आर्थिक आधार आपको बता रहे हैं यहाँ पे। इंडियन नेशनल कांग्रेस का जन्म कैसे हुआ, आइडियोलॉजीज कौन से थी, मॉडरेट्स हो गए, एक्सट्रीमिस्ट हो गए, इन सब चीज़ों के बारे में बता रहे हैं अठारह सौ पचासी से उन्नीस सौ बीस में, उन्नीस सौ बीस तक। फिर स्वदेशी और स्वराज के बारे में अलग से बताना है आपको, ओके। देन उसके बाद गांधीयन मास मूवमेंट, पूरा का पूरा गांधी जी से रिलेटेड पढ़ना है, non cooperation, civil disobedience, women women participation, Subhash Chandra Bose अलग से मेंशन किया हुआ है, रोल ऑफ आईएनए हमेशा इनके ऊपर क्वेश्चन आ रहा है, ओके। मिडिल क्लास का क्या रोल था नेशनल मूवमेंट के अंदर, ये पूरा का पूरा आपका राष्ट्रवाद से जुड़ा हुआ है यूनिट नाइन। देन वामपंथी राजनीति कैसे थी, left wing politics, depressed and class movement, अगर डिप्रेस्ड क्लास मूवमेंट, दलित वर्ग आंदोलन कैसे हुआ, कम्युनल पॉलिटिक्स, सांप्रदायिक राजनीति, मुस्लिम लीग, पाकिस्तान का उदय कैसे हुआ, पाकिस्तान की उत्पत्ति कैसे हुई, इंडिपेंडेंस की तरफ जा रहे हैं हम, फिर पार्टीशन भी हुआ, स्वतंत्रता हुआ और स्वतंत्रता संग्राम हुआ इतना बड़ा, उसके बाद पार्टीशन भी हुआ, ये भी हमें बताना है यहाँ पे। और इंडिया आफ्टर इंडिपेंडेंस, इसके ऊपर भी लगातार एक दो क्वेश्चन आपके हर हर, हर साल आ रहे हैं, ओके। सो स्वतंत्रता के पश्चात भारत कैसा था, क्या क्या हमें चुनौतियां देखने को मिलती है विभाजन से जुड़ी हुई, इंडिया का इंटीग्रेशन कैसे हुआ प्रिंसली स्टेट्स के साथ, चाहे ये प्रिंस कश्मीरी, कश्मीर हो गया, हैदराबाद हो गया, जूनागढ़ हो गया, ये आपके इस टॉपिक के अंदर आता है। बी आर अंबेडकर, ओके, किस तरीके से संविधान को लेके उनका प्रभाव, इम्पैक्ट था, उसको लेके, निर्माण को लेके उनको यहाँ पे क्वेश्चन आ सकता है। बी आर अंबेडकर के ऊपर कास्ट रिलेटेड क्वेश्चन भी आता है, ठीक है। स्ट्रक्चर ऑफ ब्यूरोक्रेसी, नई अधिकारी वर्ग का ढांचा बताना है। New education policy, post independence पे जा रहे हैं, पोस्ट इंडिपेंडेंस को लेके भी क्वेश्चन आता है, एजुकेशन पॉलिसीज को लेके। इकोनॉमिक प्लानिंग के ऊपर क्वेश्चन आता है, प्लानिंग कमीशन को लेकर क्वेश्चन आता है, ट्राइबल इश्यूज को लेकर क्वेश्चन आता है, ठीक है। तो ये आर्थिक नीतियां आजाद होने के बाद उनके ऊपर एक क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। आ, इसके ऊपर भी लगातार क्वेश्चन आता है, किस तरीके से स्टेट को रिऑर्गेनाइज किया गया, स्टेट ऑर्गेनाइजेशन कमीशन जो आया था, सेंटर स्टेट रिलेशनशिप के बारे में बताना है, फॉरेन पॉलिसी बताना है, नैम से रिलेटेड क्वेश्चन आता है जो कि आपके सिलेबस के अंदर साफ साफ मेंशन है, Panchsheel and dynamics of the Indian politics, emergence, liberalisation, privatisation, globalisation, तो ये सब कुछ मेंशन है और स्टूडेंट सरप्राइज हो जाता है क्योंकि यहाँ से क्यों क्वेश्चन आ रहा है, तो सिलेबस के अंदर मेंशन है तभी तो क्वेश्चन आ रहा है।
ठीक है। देन हम मूव ऑन करते हैं यूनिट 10 की तरफ, जो कि हिस्टोग्राफी से रिलेटेड है। किस तरीके से इतिहास लेखन किया जाता है, पढ़ा जाता है, क्या रिसर्च होता है, क्या मेथोडोलॉजी होता है, हिस्टोग्राफी क्या होती है, क्या उसका स्कोप होता है, ऑब्जेक्टिविटी क्या होती है, बायस क्या होता है हिस्ट्री के अंदर। ओके, तो ये सारी चीजें आपके हिस्टोग्राफी जो है वो आपका यूनिट 10 के अंदर आया था। तो आप इसको डिटेल में यहाँ पे पढ़ सकते हैं। हिस्ट्री, साइंस, आर्ट और सोशल साइंस, इतिहास विज्ञान, कला है, सामाजिक विज्ञान है, imagination in history, causation in history, significance of regional history, recent trend of Indian historiography, research methodology क्या होती है, हाइपोथेसिस क्या होता है। ओके, देन यहाँ पे भी डिटेल में दिया हुआ है हिस्टोग्राफी को लेके, proposed area of research, sources क्या होते हैं, primary, secondary, original sources, transit sources, trends क्या चल रहे हैं हिस्टोग्राफी के अंदर, रिसेंट हिस्टोग्राफी के बारे में डिस्कशन करना है, selection of topics in history, note taking reference, footnotes क्या होता है, बिब्लियोग्राफी क्या होता है, थीसिस क्या होते हैं, प्लेजरिज्म क्या होता है, बिगिनिंग ऑफ हिस्टोरिकल राइटिंग कैसे शुरुआत हुई थी, रेनेसां और उसका इंपैक्ट हिस्ट्री राइटिंग के ऊपर, तो यूरोप से रिलेटेड भी कनेक्टेड है वो, negative and positive schools of historical writing, Berlin revolution history writing, von Ranke, then Marxist philosophy क्या होती है, साइक्लिकल थ्योरी ऑफ हिस्ट्री क्या होती है, इसके ऊपर क्वेश्चन भी आया हुआ डायरेक्ट आपका, challenging and response theory Arnold Joseph Toynbee की, देन पोस्ट मॉडर्निज्म। तो सारी की सारी चीजें आपका सिलेबस के अंदर मेंशन है एंड बिलीव मी इन्हीं से ही क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक है, तो सिलेबस की रेलेवेंस क्या होती है? सिलेबस की रेलेवेंस ये होती है कि जो भी कोई एग्जामिनर होता है वो हमेशा सिलेबस से ही क्वेश्चन पूछता है, बाहर से क्वेश्चन नहीं पूछता है। बहुत सारे स्टूडेंट्स हिस्टोग्राफी को लेकर कंफ्यूज रहते हैं कि क्या पढ़े क्या नहीं पढ़ना। अरे हिस्टोग्राफी को लेकर देखो साफ साफ जो भी यहाँ पे मेंशन किया हुआ है वही पढ़ना है आपको, अलग से कोई किताब लेने की जरूरत नहीं है इसके लिए। हिस्टोग्राफी के लिए जो मेंशन है उसी के ऊपर क्वेश्चन आया हुआ है और वो ही दोबारा भी आएगा। देखो पोस्ट मॉडर्निज्म के ऊपर क्वेश्चन आया है, आता है कि सिलेबस के अंदर मेंशन है। यहाँ पे देखो ये cyclical theory, cyclical theory of history के ऊपर क्वेश्चन आया, किसने दी हुई है, इसी के ऊपर ही क्वेश्चन आया हुआ है। Marxist theory of history, Marxist theory of history के ऊपर भी क्वेश्चन आया हुआ है। ओके, बर्लिन रेवोल्यूशन के ऊपर भी क्वेश्चन आया हुआ है, सिलेबस के अंदर मेंशन है, ऐसे ही डायरेक्ट उन्होंने क्वेश्चन भी दे दिया। बिब्लियोग्राफी, फुटनोट्स सब सिलेबस के अंदर मेंशन है, उसी को ही देखते हुए सिलेबस को भी क्वेश्चन भी ऐसे डिजाइन करते हैं। तो आपको प्रिपरेशन कैसे करनी होती है, जब भी आप यूजीसी नेट एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन करने चाहे चाहते हैं कि आप jrf क्वालिफाई करें, तो सबसे पहले ठान लीजिए कि आपको अच्छे प्रिपरेशन करनी है। सबसे पहले सिलेबस डाउनलोड कर लीजिए, सिलेबस को अपने पास रखिए और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन उसके साथ साथ देखना शुरू कर दीजिए। ऐसे आपको मिनिमम 4 से 5 महीना देना ही देना है प्रिपरेशन के अंदर, उससे कम दोगे तो आप jrf क्वालिफाई नहीं कर पाओगे। ठीक है, थैंक यू वेरी मच। और इस ये जो पूरा पीडीएफ है सिलेबस का, ये यहाँ पे टेलीग्राम चैनल के अंदर डाल दिया जाएगा, ashwani sir Testbook को इसमें ज्वाइन कर लीजिए और इस पीडीएफ को उठाइए और पढ़िए सिलेबस को और यूजीसी नेट एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन करना शुरू कीजिए। Okay, thank you very much and keep watching Testbook super coaching. Channel को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि सारी इन्फॉर्मेशन आपको कहाँ कहाँ पे मिलती है, यहीं पे मिलती है, चाहे वो यूजीसी नेट एग्जामिनेशन की हो, चाहे वो असिस्टेंट प्रोफेसर की हो, चाहे वो पीएचडी रिलेटेड इन्फॉर्मेशन हो। ओके, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much.